एलो दोस्तो टेक्निकल गुजु मास्टर चेनल नियंदर आप सोनु स्वागत छे दोरण आठ विशै सामाचिक विग्णान पाठ साथ महात माना मार्ग पर भाग एक मित्रो आज आपने साइमन कमिशन विशै अब्यास करीशू साइमन कमिशन ओग्णिशो ने सत्याविस्म भारत मा आवियोतू आ साइमन कमिशन मा युवतू के इंगलेण मा बेठेली ब्रिटिस सरकारे साइमन नी अध्यक्स्तामा एक कमिशन भारत मा मोकलिऊ आ आयोगने बारतना राजकिय जीवनना बविशनो निने करवानों तो परन्तु आ कमिशन मा एक पण भारतिय प्रति निधि नहतू आ निने थी बारत मा खुबज असंतो स्पेदा थरू बदाज राजकिय संगठ हनों साइमन कमिशन नो बहिशकार करवानों निने करू जयरे कमिशन ना सब्यो भारत पहुँचे या त्यारे विरोध प्रदसनों थी तेमनों स्वागत करवा मा आवियू प्रदसन कारियों नारो फक्त एक तो साइमन गो बैक एटले मित्रो जयरे सर साइमन ना नित्रूतونी जय आ साइमन कमिशन जयरे भारत मा आवियू तो त्यारे भारत नो एक पण प्रति निदीट आनी अंदर सामेल ना अथू अठी आपणा भारतियों नी अंदर खुब ज असंतो श्पेदा थेू अन्या असंतोस पेदा थवाने कारणे जी राजकी संगठ होनु अता यहमने आ साइमन कमिशननों खुबज बोहडा प्रमाणम मुटा पाये विरोध कर्यू अन्या कारणे जी साइमन कमिशन जैरे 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 बारत में आव्या त्यारे तेमन आ प्रदेशन बोह पाये प्रदेशन करवा मा आयू अन्या प्रदेशन कारियों लोग फक्ते एकद नार्व तो कि साइमन गो बैक अने आ साइमन कमिशन ओग्णिशो न सत्याविस्मा बारत मा आवियोधू एटले मित्रो परिक्षान इंदर तमने आमथी आने टूकनाद पुछेई शके कि साइमन कमिशन विशे टूकनाद समझाओ अने साइमन कमिशनन विरोध सा माटे करवा मा आवियो एपन प्रश्न पुछेई सकेशे बराबर हवे त्यार बाद आपन बिजो टोपिक जोईशो बार्डोली सत्याग्रह अंग्रेज सरकारे बार्डोलीना खेडूतो पर कर वेरामा बाविस्टकारनों वधारो करी दिदो अदो खेडूतो ये सरकारने रजुआत करी पन सरकार पर कईज असर न थाई छेवटे खेडूतो ये सत्याग्रह करवानों नक्की गर्यू अन्ण वल्लब बाई ये आ अंदोलन नी आगेवाने स्विकारी जो मित्रो खास विचारवा जेवू छे अन्ण समझ वाज जेव टोपिके छे क्या वल्लब बाई ये आडोली सत्याग्रहनी जे आंदोलन थाई तू ये आगेवाने स्विकारी अन्दोलन शरू थाई रवी संकर महराज अन्ण जुगत्राम दवे जिवा कार्य करताओनी मदद मड़ी वल्लब बाई पटेलने आ बाडोली सत्याग्रहनी जे आंदोलन थाई येमा काया कार्य करताओनी मदद मड़ी तो रविशंकर महराज अन जुगत्राम दवे खेडूतो निर्भय बनी काईदानो भंग करवा लगया वल्लबबबबाई ना जुस्सादार भासन थी खेडूतो माहिम्मत आवी अनते अंग्रेज सरकारे वल्लबबबबाई ने पुना बोलावे खेडूत प्रती निद्यों नी हाजरी माज नियाय पुना मेसुल नक्की करवा मावियू औन या सफड सत्याग्रती वल्लबबबबबबाई सर्दार के हुआया औन सर्दार पटेले उगणिशो पिस्तालिस्ती सुर्दालिस्तना समय आजादी माटेना वार्तालापम महत्वनी भूमिका निभाविय दी औन या उगणिशो अधार पची स्वतंत्रता आंदोलन मा प्रथम हरोड मा रहनारा पटेल उगणिशो इकद्रिस्मा कॉंग्रेस ना अध्यक्स पन हता आ सिवाय तमने परिक्सानी अंदर बाडोली सत्याग्र विशे टुकनत पुछी सके से अन एक बिय मार्क्सम ना ना प्रष्णों पन पुछी सके से ए ना ना प्रष्णों आ प्रमाने पन होई सके कि अंगरित सरकारे बाडोली ना खेडू तो पर केतला टकानो कर वेरानो वधारो करे होतो तो जवाब मा उसे 22 टका आव प्रांत विजो एक प्रष्णों एव पुछे सके कि बाडोली सत्याग्रहना आंदोलननी आगेवानी कोने स्विकारी है तो बाडोली सत्याग्रहना आंदोलननी आगेवानी लोखंडी पूरू सेवा सर्दार वल्लब्बे पटेले स्विकारी है तो रविशंकर महराज अने जुगद्राम दवे जिवा कार्य करतानी मदद मड़ी हती अने बाडोली सत्याग्रव मा सरदार वल्लब पे पटेलने कईू बीरुद आप्पामा आवियोतु बराबर त्यार बादव आपड़े पधारन टोपिक यह चके आटलू जानो यहमा यो चके आपना सब्दनी सक्टी सत्यमाटेना आग्र पैटले सत्याग्र ब्रिटिस सत्ताने यो अनुबव थयो थयो कि विश्मी सदी थी सत्याग्र सब्दने अंग्रेदी बाशा मा सव्मा विले आमा Г में आ सत्याग्र सब्दने विश्मी सदी थी यमने अंग्रेजी बासा नी टे डिक्ष्नरी होय थो यनी अंदर समावी लेव मायो अंग्रेजी बासी ने आ सब्दनो और समझाव पड़तो नती सत्ताना दू रुप्योग नी सामे आ एक नैतिक आंदोलन चे न विदेश मां माटिन लुथर, किंग औने नेलसन मंडेला पर आ पद्धतीनी खास असर पड़ी आजे विश्वना कोई पन भागम आ प्रकानना अंदोलन माटे सत्याग्र सब्द वापरी सकाई छे आपनो आ सब्द आजे अंतराश्टिय बनी चुके छे बराबर एटले विचारव सत्याग्र सब्द नी सक्टी केटली छे ए आना उपर्थी आपनने ख्याला आवे त्यार बाद नहरू एवाल जे उगणिशोन अठे विश्मा आवे बारत ना बदाज राजकिय ने पक्षोना प्रति निज्योनी बनेली एक सर्व पक्षिय परिशद फेबुरुआरी उगणिशो अठे विश्मा दिल्ली खाते मडिये दी अने त्याने बारत नू बंदारन गडवा माटे मोतिलाल नहरूना अध्यक्स पदे एक समीती बनावी अन त्याने बद्धाज पक्षोने अनुकूड आवे त्यो बंदारने मुसद्ध तैयार कर्यो जे नहरू एवाल तरीके जानीतो छे आ नहरू एवाल तो बनाईतो दुदो परन्तु मुस्लिम लीग नी असम्मती थवाने कारणे सरकारे तैनो सु कर्यो अस्विकार कर्यो नहरू एवाल मोतिलाल नहरूना अध्यक्स पदे बनावामा तो आई गयो पन मुश्लिम लिग नी असम्मतिने कारणे एनो सरकारेशु करे अस्विकार करे बरबर त्यार बाद आवशे पूर्ण स्वराज नो थराव उगनी सोने उगंत्रीश उगनी सोने उगंत्रीश मा पूर्ण स्वराज नो जे ठरावतो एना विश्यापड बनिये तो नहरू रिपोट अनुशार सांस्थानिक स्वराज ने मुद्धे उभा थाईला विवाद ने उकेलवा माटे सरकार ने अपायल मुदत पूरी थती तो ए विवाद ने उकेलवा माटे नी जे मुदत पूरी थती दी एना माटे कोंग्रेस लाहर मुगा में जवाला नेहरूनी अध्यक्स्तामा एक अधिविशन बोलागी अन सरकार नों कोई प्रतिसाद न मड़ता जवाल नेहरूये रावी नदीना तटे मडेल आ अधिविशन ने पूर्ण स्वरा जंगी नो ठराव पसार कर्यो त्यार बाद 26 जान्युवरी उगणी सो तिस्टना रोज आ संदर बे कोंग्रेस से स्वतंतताना स्वगन लिदा औने आ बनावनी यादम स्वतंत्र भारत ना बंदारन ने पन एज तारीके अमल मा मुक्वामा आवी अना मित्रो एक वदारानी जानकारी ये छे कि महात्मा गांधीजी ये ओगणीश 24 मां बेल गाओ कॉंग्रेस अधिविशन मां एक वखत प्रमुक पन बनी चुक्या छे तो आँ साथे आपड़े आपाठी ये पून करिये सी महात्माना मार्क पर भाग एक